नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TC fashion में। दोस्तों आज हम काटने जा रहे हैं गोल गले में बैक साइड की डिज़ाइन। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने बुकरम ली है 9.5 चौड़ाई और 10.5 लंबाई। तो सबसे पहले इसको फोल्ड करते हैं। तो इस तरीके से हम इसको फोल्ड कर लेते हैं। अब यहाँ पर हमने फोल्ड करा, ऊपर की चौड़ाई अपने हिसाब से रखें। तो यहाँ पर 2.75 हमने यहाँ पर रखी है, यानी कि 5.5, और इधर साइड में भी 2.75। बैक में गला रखेंगे 6 इंच का, तो यहाँ पर हमने 6 इंच रख दिया। 6 इंच रखने के बाद अब हम निशान लगा लेते हैं सीधा। इधर साइड में 1 इंच इसको गुलाई करेंगे, ये हो गई गुलाई। तो इसको यहाँ पर थोड़ा सा हम ऐसे में देंगे, ना कि चौकोर, थोड़ा सा सेब में देंगे। अब ये हमारा हो गया इस तरीके से। अब नीचे का हिस्सा अब हम काटते हैं। तो अब हम इसको फोल्ड करते हैं इस तरीके से। फोल्ड करने के बाद अब हम इसकी लंबाई रखेंगे वो 4 इंच की। तो इधर से निशान लगा लेते हैं हम, और ये रहा 4 इंच की हमारी लंबाई। 4 इंच की लंबाई लगाने के बाद अब हम यहाँ पर रखेंगे चौड़ाई जो है वो 1.5 इंच के रखेंगे। तो यहाँ पर जो है आधा इंच एक सूत हम लगा लेते हैं, आधा इंच 2 सूत। तो यहाँ पर निशान लगा लिया। अब इसको जो है हमको इस तरीके से करना है। तो यहाँ से हम पतला ले जाएंगे हिस्सा। तो ये हमारी कट गई, समझ लीजिए। तो ये हमारा हिस्सा कट गया। अब हम निशान लगाते हैं इसमें। तो सबसे पहले जो है इसको हम डबल करेंगे, इसके बाद इसको रखेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर ऊपर साइड में आप पतला ही रखें, इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको, बिल्कुल पतला रखें। तो ये हमारा निशान लग गया एक। बाकी हम इसको खोलेंगे, उसके बाद जो है इस तरीके से हम निशान लगाएंगे। तो अब हम जो है इसको निशान लगाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम गोल गला काटेंगे। तो ये रहा पैटर्न, इसको हटा देते हैं।
तो ये हिस्सा हमको पतला रखना है तो हम इसको इस तरीके से रखेंगे। अब बचा ये हिस्सा, तो अब हम इसको काटते हैं। और दोस्तों अभी हम बताएंगे इसको किस तरीके से आपको डिज़ाइन करना है। अब देखिए इसको आपको पूरा बना लेना है सबसे पहले। बनाने के बाद जो है अब यहाँ पर ये चीज़ें अलग होगी, तो उनको क्या करना है, सुई से आपको टाँकना है। टाँकने के बाद एक बटन लगाना है, यहाँ पर मड़ा हुआ लगा लें सूट का अपने आप मड़ के, या फिर जो है एक नंग वाला बटन ले आएँ वो लगा लें। यहाँ पर लगाने के बाद यहाँ पर आपकी डोरी लगेंगी लटकन वाली जो होती हैं। बाकी जो है यहाँ पर आप नंग वाले मोती जो हैं वो रख सकते हैं। और बस ये जब डिज़ाइन इसी तरीके से ये बनाना है, ये इस तरीके से आएगी डिज़ाइन, बहुत ही फर्स्ट क्लास लगेगी। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको डिज़ाइन अच्छी लगी होगी। और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए और अच्छी अच्छी नई नई डिज़ाइनें पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और एक वीडियो अगर पसंद आए और डिज़ाइन अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। और कुछ पूछना हो तो कमेंट में हमको कमेंट कर सकते हैं या फिर वैसे भी कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।